दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ये जानने वाले हैं कि कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन को अपने laptop या अपने पीसी के साथ कनेक्ट कर सकते हैं वायरलेसली, मतलब बिना केबल के आप अपने laptop को अपने मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं और कोई भी फ़ोटो वीडियो मोबाइल से laptop में शेयर कर सकते हैं या laptop से अपने मोबाइल में कोई भी फ़ोटो और वीडियो आप शेयर कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने अपने मोबाइल और अपने laptop को एक दूसरे के साथ कनेक्ट किया है। जितने भी फोल्डर मेरे मोबाइल फ़ोन में हैं सभी मेरे laptop में अभी दिखाई दे रहे हैं। मैं यहाँ से किसी भी फोल्डर या किसी भी वीडियो या किसी भी इमेज को कॉपी कर सकता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे अभी कॉपी कर दिया है और अपने मोबाइल फ़ोन में मैं इसे पेस्ट कर सकता हूँ या अपने मोबाइल फ़ोन से जो भी फोल्डर हैं मेरे सामने अभी आ चुके हैं, मैं अपने मोबाइल फ़ोन का डाटा या कोई भी वीडियो यहाँ से कॉपी करके अपने पीसी या अपने laptop में पेस्ट कर सकता हूँ। तो इसे आपने कैसे करना है, सबसे पहले तो आपको गूगल प्ले स्टोर पे चले जाना है और यहाँ पे एक एप्लीकेशन को आपने इंस्टॉल कर लेना है। एप्लीकेशन का नाम है वाईफाई एफटीपी सर्वर। आपने सर्च बॉक्स में वाईफाई एफटीपी सर्वर टाइप करना है और इस एप्लीकेशन को आपने इंस्टॉल कर लेना है। ध्यान रहे यहाँ पे इसका आइकन भी आप नोट कर सकते हैं, सेम यही एप्लीकेशन होनी चाहिए। इंस्टॉल करने के बाद आपको इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टार्ट वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो अभी यहाँ पे आपका सर्वर यूआरएल दिखाई देने लग गया है। बस इसी सर्वर यूआरएल का यूज करके आप अपने मोबाइल फ़ोन और अपने laptop को कनेक्ट करने वाले हैं। और कनेक्ट करने से पहले ध्यान रहे, जो आपका मोबाइल है और जो आपका laptop या आपका पीसी है सेम नेटवर्क से कनेक्ट होना चाहिए। मतलब आपके अगर घर में कोई वाईफाई है तो आपको अपना मोबाइल और अपना laptop उसी वाईफाई से कनेक्ट कर लेना है। लेकिन अगर कोई वाईफाई आपका नहीं है तो आपने अपने मोबाइल फ़ोन का हॉटस्पॉट ऑन करके उसे laptop के साथ कनेक्ट कर लेना है। मतलब दोनों एक दूसरे से कनेक्ट होने चाहिए सेम नेटवर्क में। तो यहाँ पे इस केस में मैंने अपना यहाँ पे हॉटस्पॉट यहाँ पे ऑन कर लिया है और अपने पीसी में अपना वाईफाई इसमें ऑन कर लिया है और दोनों laptop और अपने मोबाइल फ़ोन को कनेक्ट कर लिया है। इसके बाद आपको अपने laptop या अपने कंप्यूटर में दिस पीसी इस ऑप्शन के अंदर चले जाना है या आपके laptop या आपके कंप्यूटर में माई कंप्यूटर वाला एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस ऑप्शन के अंदर आपने चले जाना है और यहाँ पे आपको दिस पीसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपको अपने laptop के ड्राइवर्स दिखाई देने लगेंगे। जैसे मेरे यहाँ पे सी ड्राइव और डी ड्राइव इसमें दिखाई दे रहा है। आपने क्या करना है, यहाँ पे स्क्रीन में राइट क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे स्क्रीन में राइट क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है ऐड अ नेटवर्क लोकेशन। तो यहाँ पे ऐड अ नेटवर्क लोकेशन वाले ऑप्शन पे आपने सबसे पहले तो क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपने यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसके बाद दोबारा से आपने यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपसे अभी नेटवर्क एड्रेस डालने के लिए बोल रहा है। आपने ये वाला सेम यूआरएल पकड़ के यहाँ पे डाल लेना है जो आपके मोबाइल फ़ोन में वाईफाई एफटीपी सर्वर एप्लीकेशन के अंदर जो यूआरएल आपको दिखाई दे रहा है, इस यूआरएल को सेम टू सेम आपने यहाँ पे डाल लेना है। तो यहाँ पे अभी आपने नेटवर्क एड्रेस डाल लिया है। इसके बाद आपने यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और इसके बाद यहाँ पे लॉग ऑन एनॉनमसली वाले ऑप्शन पे टिक रहने देना है और इसके बाद आपने यहाँ पे कुछ नहीं करना है और सीधा नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे इस नेटवर्क का नाम आप यहाँ पे कुछ भी दे सकते हैं, मैंने यहाँ पे कुछ भी इसमें अभी नाम दे दिया है। इसके बाद आपने इसके बाद दोबारा से आपने नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे फिनिश वाले ऑप्शन पे आपने इसके बाद क्लिक कर लेना है। इतना करने के बाद अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी मेरे mobile फ़ोन के अंदर फोल्डर हैं सभी यहाँ पे अभी दिखाई देने लगे हैं। अगर दोबारा मैं यहाँ पे this PC वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दोबारा एक नेटवर्क मेरे सामने आ चुका है जिसका नाम मैंने यहाँ पे कुछ भी इसमें रख दिया था। इसके अंदर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो जितने भी फोल्डर, जितने भी फाइल, जितने भी वीडियोज मेरे mobile फ़ोन में थे सभी यहाँ पे अभी आ चुके हैं। मैं यहाँ से कोई भी वीडियो उठा के अपने laptop में पेस्ट कर सकता हूँ।